जिन्दगी में कुछ साइकोलोजिकल फैक्ट जानना बहुत जरूरी है जिससे आप अपने आने वाले टेंशन से बच सकते हैं या कम कर सकते हैं जैसे कि किसी व्यक्ति को जादा सुधारने की कोशिश करेंगे तो वो आप से चिड़ने लगेगा और जल्दी ही आपका दुश मन भी बन जाएगा इसलिए सुधार की आदत वहाँ पर करें जहां पर उसका वैलकम हो नहीं तो आप खुद इस आदत को सुधार लें यदि आप डिप्रेशन और टेंशन में हैं तो तुरंत अपने कमरे की सफाई करने में लग जाएं ऐसा करने से आपके दिमाग में नकारत्मक सोच रखने या सुनने से आप बहुत जादा मानसिक और फिर जल्दी ही शारिरिक तोर पर बिमार पढ़ सकते हो इसलिए नकारत्मक सोच को तुरंत डस भीन में डाल दो और जो सकारत्मक नहीं हैं उसे ना ही सुने ना ही सोचें कोई आपके बारे में आपके साम वो सकारत्मक नहीं हैं तो आप ये समझें कि आप किस लायक हैं कि वो आपके बारे में बात तो कर रहे हैं इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक को जानने के लिए इस चैनल को अभी सब्स्राइब कर लिजिए अल दो बेस्त कर दो